हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। दोस्तों, आज लेके आई हूँ एक बिल्कुल नई सी वीडियो हमारे Grey hair के लिए, यानी सफ़ेद बालों के लिए। ये जो आप हेयर पैक देख रहे हैं ना, सिर्फ दो बूंदे मिलाने हैं इसमें और आपके बाल हमेशा के लिए जेट ब्लैक रहेंगे। यकीन नहीं होता है तो आजमा कर ज़रूर देखिएगा। यूज़ करके आप डेफिनेटली मुझे पॉजिटिव रिजल्ट देने वाले हैं। इस हेयर पैक में हम मिलाने वाले हैं सिर्फ दो बूंदें, और किसकी मिलाने वाले हैं, कैसे मिलाने वाले हैं, वीडियो को पूरी एंड तक ज़रूर देखिएगा। I hope आपको बहुत ज़्यादा पसंद आए। आप देख सकते हैं मैं मिला रही हूँ यहाँ पे। इसे ट्राई ज़रूर करिएगा, अपना फीडबैक शेयर करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। मेरी पिछली वीडियो यानी टूथब्रश वाली वीडियो को बहुत ज़्यादा पसंद किया, ढेरों लाइक्स उसमें आए हैं। इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिएगा, लाइक एंड शेयर करिएगा। ऐसे ही बेहतरीन वीडियोज़ आपके लिए लाती रहूँगी। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेमेडी। सो, दोस्तों, आज की वीडियो के लिए हमें चाहिए इस तरह के कच्चे आंवले यानी कि गूसबेरी। हमारा इंडियन गूसबेरी बहुत इजीली मिल जाता है सब्ज़ी की शॉप में, वेजिटेबल मार्केट में बहुत इजीली मिल जाता है। इसे आपको ले लेना है, अच्छे से वॉश कर लेना है और जिस तरह से मैं छोटे पीसेस में कर रही हूँ बिल्कुल वैसे ही कर लेना है। चाहे तो आप और छोटे पीसेस में कर सकते हैं, बट जैसा कि आपको पता है कि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी तो मैं बस फटाफट से इसे रैंडमली ऐसे ही कट कर रही हूँ। और इससे क्या होगा ना, जो ये ताज़े जो फ्रेश आंवला हम यूज़ कर रहे हैं, इससे बालों में इतना बढ़िया कलर, इतना डार्क सा कलर आएगा कि कोई भी आप पाउडर यूज़ कर लीजिए ना, वो रिज़ल्ट आपके बालों पे नहीं आ पाएगा। बस देखते जाइए किस तरह से यूज़ करना है। पहले इसे मैं छोटे पीसेस में कर लूँगी और उसके बाद हम इसे कुछ चीज़ों के साथ मिलाएंगे। देखिए यहाँ पे मैंने दो आंवले को कट किया है, तो अपनी हेयर लेंथ के हिसाब से ना कम या ज़्यादा कर सकते हैं। दो मुझे ठीक लगे, मेरे बाल आप देख सकते हैं क्या लेंथ है, उस हिसाब से मैंने दो आंवले लिए हैं। और कोशिश करिएगा कि फ्रेश आंवले का ही आपको यूज़ करना है, पाउडर का यूज़ नहीं करना है। देखिए इस तरह से आंवला कट करके तैयार कर लिया है। साथ में हम ले लेंगे लोहे का एक पैन, लोहे का कोई वेसल, कढ़ाई, जो भी आपके पास हो, आयरन पॉट, उसे ले लीजिएगा। गैस का फ्लेम कर देते हैं ऑन। अब कुछ चीज़ों को हम रोस्ट करेंगे इस आंवला के साथ। देखिए क्या है वो चीज़ें, हमारे किचन में इजीली मिल जाएगा। यही खास बात है इस रेमेडी की कि हर कोई इसे बनाकर स्टोर कर सकता है और हमेशा के लिए अपने बालों को काला बना सकता है। रेगुलर इसका आप यूज़ करेंगे ना, सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम आपको कभी होगी ही नहीं दोस्तों। चलिए देखिए, पहले हम यूज़ करने वाले हैं मेथी के दाने यानी कि फेनुग्रीक सीड्स। अब मेथी हमारे किचन में इजीली अवेलेबल रहता है, है ना, तो इसका आपको एक से दो चम्मच ले लेना है। जो भी चीज़ें मैं ले रही हूँ मैं यहाँ पे इक्वल क्वांटिटी में लूँगी, आप भी वैसे ही बनाइएगा। अगर आप एक चम्मच सारी चीज़ें ले रहे हैं तो एक चम्मच लीजिएगा, दो चम्मच ले रहे हैं तो सारी ही चीज़ें दो चम्मच लीजिएगा। इस तरह से मैंने एक एक चम्मच ये ले लिया है। और साथ में लिया है मैंने ब्लैक सीड्स, जिन्हें हम नाइजीरिया सीड्स, मंगरेल ये सब कहते हैं, ठीक है, कलौंजी सीड्स कहते हैं। इन दोनों को लेके हमें अच्छे से रोस्ट कर लेना है। कढ़ाई काफ़ी ज़्यादा गर्म है, अच्छे से ये रोस्ट हो जाएंगे। इन्हें हमें बिल्कुल ब्लैक नहीं करना है, थोड़ा सा ना जैसे भुनते हैं ना बिल्कुल वैसे ही करना है। इसके साथ मैं डाल दूँगी आंवला के पीसेस, ये भी साथ में थोड़ा सा रोस्ट करना है।
और उसे भी हमें ब्लैक नहीं करना है, जलाना नहीं है, साथ में रोस्ट करना है ताकि उसका थोड़ा सा अर्क आ जाए इसमें, थोड़े से एसेंस आ जाए। लोहे की कढ़ाई के साथ मिल के ना थोड़ा सा वो अच्छे से रोस्ट हो जाए ताकि मैक्सिमम कलर हमें मिल पाए। अगर आप काला कर देंगे ना तो सारे बेनिफिट ख़त्म हो जाते हैं, तो आपको ब्लैक नहीं करना है। इस तरह से थोड़ा सा चलाकर हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे इसका पेस्ट भी बना सकते हैं। अगर आप आंवला के पीसेस चाहते हैं चाहते हैं कम टाइम में ये रेमेडी तैयार हो जाए तो आप इसका पेस्ट भी बना सकते हैं। बट पेस्ट के साथ थोड़ा हैंडल करना मुश्किल होता है, चिपक जाता है वेसल में। इस तरह से पीसेस करके कर लीजिए और आपका तैयार हो जाएगा। अच्छा, अब एक मिनट के रोस्ट करने के बाद हम इसमें पानी ऐड कर देंगे, ठीक है। इस पानी में हमें कलर चाहिए, हमें एसेंस चाहिए इन सारी चीज़ों का। तो आपको एक से दो ग्लास बड़े पानी, मतलब एक से दो बड़े ग्लास पानी आपको इसमें ऐड कर देना है और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे बॉईल करना है दो से तीन मिनट के लिए, ताकि पानी में सारा कलर आ जाए, सारा एसेंस आ जाए सारी चीज़ों का। इसीलिए हमने आंवला को ब्लैक नहीं किया था। ये वैसे भी ग्रेजुअली ब्लैक हो ही जाएंगे क्योंकि लोहे की कढ़ाई है, है ना। बट हमें जलाना नहीं है, इसकी प्रॉपर्टीज़ को ख़त्म नहीं करना है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। साथ में मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी चाय की पत्ती। आपके घर में चाय की पत्ती जो भी यूज़ होती है वो ऐड कर दीजिए, तो और भी बढ़िया सा कलर आ जाएगा सारी चीज़ों का मिलके। और इसे हमें अब बॉईल होने देना है मीडियम फ्लेम पे। बहुत ज़्यादा हाई मत करिएगा, बहुत ज़्यादा लो मत करिएगा। इसे हम थोड़ा सा पकने देते हैं, थोड़ा सा बॉईल होने देते हैं और उसके बाद हम इसका यूज़ करेंगे। अब मैंने इसे यहाँ पे पाँच मिनट अच्छे से बॉईल होने दिया है, बिल्कुल लो फ्लेम पे। आप देख सकते हैं पानी का कलर चेंज हो गया है, ये हाफ में रिड्यूस हो गया है। ऐसा ही हमें चाहिए। थोड़े पेशेंस के साथ इसे आराम से धीमी आंच पे पकाइएगा तो ये इस तरह की कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। इसे छान कर हमें ग्लास कंटेनर में अलग रख लेना है। और आप चाहें तो जो बचे हुए रेसिडुअल है, जो इंग्रेडिएंट्स हमारे आंवला, कलौंजी ये सब बच गए हैं ना, उसका भी आप फाइन सा पेस्ट बनाकर अप्लाई कर सकते हैं। बट मैं उसे अभी नहीं यूज़ करने वाली हूँ, मैं उसे अब रख दूँगी फ्रिज में और इसके पानी का हम यूज़ करने वाले हैं, है ना। देखिए इतना सा पानी बचा है, इतने सारा जो हमने लिया था ना पानी, उसमें से इतना बचा है, तभी इसका बढ़िया कंसिस्टेंसी आता है, तभी इसका बढ़िया कलर आता है। अगर आप इसे अच्छे से जब रिड्यूस कर लेते हैं तब। अब इस पानी को आप चाहें तो ऐसे भी अपने बालों में स्प्रे कर सकते हैं। अगर आपके थोड़े बहुत Grey hair हैं, एक आधी Grey hair हैं या एज अ प्रिवेंटिव मेजर आप यूज़ करना चाहते हैं। बट अगर आपके मेरी तरह Grey hair हैं तो आप इस तरह से हेयर पैक बना सकते हैं। सबसे पहले मैं ऐड कर रही हूँ करी लीफ का पाउडर, यानी कि कड़ी पत्ते का पाउडर। अब खास बात मुझे इस पाउडर में लगी दोस्तों कि कड़ी पत्ते का पाउडर जब भी मैंने लिया है ना तो वो बहुत ही ज़्यादा पाउडर ही रहता है, बहुत ज़्यादा थिक रहता है, वो ना लगाने में ईजी नहीं रहता। बट ये वाला जो करी लीफ का पाउडर है ना, ये बहुत फाइन पाउडर है, बहुत ईजीली जैसे हिना का पेस्ट है ना, बिल्कुल वैसे ही बनता है। साथ में डाल रही हूँ मेहंदी पाउडर, यानी कि हिना पाउडर। ये भी आप ऐड करेंगे तो अच्छा कलर आएगा। इसके बिना भी आप बना सकते हैं, बट लॉन्ग लास्टिंग कलर आने के लिए हिना ऐड करना ज़रूरी है। तो मैं बोल रही थी कि जो करी लीफ का पाउडर है वो काफ़ी ज़्यादा फाइन है, तो मुझे ऐसा बिल्कुल नहीं लगा कि काफ़ी थिक सा पेस्ट बना है, अप्लाई नहीं हो रहा है, स्कैल्प में लग नहीं रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगा। वरना मुझे हमेशा करी लीफ के पाउडर से प्रॉब्लम रहती थी। ये बहुत ही फाइन सा पाउडर है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। एंड इतना बढ़िया कलर इससे आया था ना, इतना डार्क सा कलर आया था। And you won't believe it guys until you try it. तो इसे ट्राई करना तो बनता ही है, बट अभी हमारा मैजिकल इंग्रेडिएंट बचा है, वो दो ड्रॉप्स बचे हैं जो हमें डालने हैं इसमें। वो क्या है देखिए। अब मैंने कुछ दिनों पहले बनाया था इंडिगो हेयर ऑयल, आपको पता ही है। और मैंने ये एक्सपेरिमेंट किया कि हेयर पैक में जब हम इंडिगो हेयर ऑयल डाल देते हैं ना, एक से दो चम्मच, एक दो बूंदें, depending upon your grey hair, तो बहुत ही बढ़िया कलर आता है, काफ़ी डार्क सा कलर आता है एंड लॉन्ग लास्टिंग कलर रहता है। ये मैंने खुद का आजमाया हुआ मेरा है, तो इसे आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिएगा। हेयर पैक की कंसिस्टेंसी काफ़ी अच्छी हो जाती है, हेयर पैक का कलर बहुत अच्छा आता है और काफ़ी लंबे समय तक बाल काले रहते हैं। तो रेगुलर इसका अगर आप यूज़ करेंगे ना हफ्ते में एक बार, तो आपको कभी भी कुछ और करने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, बाल हमेशा आपके ब्लैक रहेंगे। एंड मेरी तबीयत अभी ख़राब हो गई थी, मैं पंद्रह से अठारह दिन से तबीयत मेरी ख़राब है, बट मैंने अभी तक हेयर पैक का यूज़ नहीं किया है। इसे यूज़ करने के बाद इतना अच्छा कलर, इतना डार्क सा कलर आया है, मज़ा ही आ गया इसे यूज़ करने के। ये देख सकते हैं आप क्या बढ़िया कलर आया है। और कोई भिगो के रखने की कोई झंझट ही नहीं है, इंस्टेंट हेयर पैक है, हर कोई इसे बनाकर तुरंत से लगा सकता है। ठीक है, कलर आप देख रहे हैं, कंसिस्टेंसी देख रहे हैं, आप मेरे Grey hair भी देख लीजिए। एक साइड पे मुझे काफ़ी Grey hair है, आप देख सकते हैं, ये देखिए। और इसे लगाने के बाद एक महीने तक आप हेयर पैक लगाना तो भूल ही जाइए कि आपको दोबारा से हेयर पैक लगाने की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, Grey hair देख लिए। अब फटाफट से इस हेयर पैक को लगा लेते हैं। मैंने तुरंत से ये रेमेडी बनाई थी और फटाफट से जहाँ बैठी थी वही शूट कर लिया, क्योंकि आपको डेमो दिखाने से मतलब है। और साथ में आ गया मेरा टूथब्रश। टूथब्रश से काफ़ी अच्छे से हेयर पैक लग जाता है जड़ों में। तो जो एंड्स होते हैं ना, जहाँ पे रूट टचअप की ज़रूरत पड़ती है, वो भी टूथब्रश ये प्रॉब्लम सॉल्व कर देता है। तो अच्छे से टूथब्रश की हेल्प से लगा लीजिए। एंड थोड़ा सा गीला, थोड़ा सा पतला पेस्ट बनाएंगे ना तो और भी बढ़िया कलर आता है बालों में। शावर कैप लगाकर इसे छोड़िएगा, ऐसे मत छोड़िएगा कि बाल सूख जाएं सारे, थोड़ा मॉइस्चर रहना चाहिए। गीला सा पेस्ट लगाइए और अच्छे से बालों में, स्कैल्प में प्लेस कर लीजिए, शावर कैप लगा लीजिए। आप देखेंगे बेहतरीन रिजल्ट्स आपको मिलने वाले हैं। टूथब्रश वाली वीडियो को आपने इतना ज़्यादा प्यार दिया, इसे भी ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। चलिए अब ज़्यादा बकबक नहीं करते हैं, बता देती हूँ आपको इसे रखना है एक घंटे या फिर दो घंटे या फिर तीन घंटे, जितना आपके पास टाइम हो, बट पंद्रह मिनट में आपको ये रिजल्ट अपना दिखा देगा। तो अगर जल्दी है ना तो पंद्रह मिनट बाद भी आप इसे वॉश कर सकते हैं। देर तक के लिए इसलिए मैं रखती हूँ ना ताकि बार बार लगाने का झंझट नहीं हो, वरना जल्दी का काम होता है ना कि फिर वो जल्दी से फेड आउट भी हो जाएगा। इसलिए इसे आराम से दो घंटे कम से कम छोड़ दीजिए एंड उसके बाद नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए। नेक्स्ट डे या फिर ट्वेंटी फोर आवर्स बाद ही वॉश करिएगा अपने हेड को, तो और भी अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। ऑयलिंग के लिए आप इंडिगो हेयर ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। सो गाइज, अगर आज की वीडियो पसंद आई है इसे ढेर सारा लाइक ज़रूर करिएगा एंड शेयर करिएगा, जिससे मुझे मोटिवेशन।